Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to current affairs logics. Morning हो गई है, मैं आप सभी के लिए लेके आ गई हूँ आज का डेली Current Affairs का session, जिसमें हम कवर करेंगे 6 अगस्त के इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस। डेली Current Affairs के साथ फ्रेंड्स हम कवर करेंगे Static GK के कुछ क्वेश्चंस भी, और फ्रेंड्स उसके बाद मैं आपको कल के क्वेश्चंस को एक बार फिर से रिवाइज़ कराने वाली हूँ ताकि हम फिर से उन क्वेश्चंस को एक बार फिर पढ़ लें। और फ्रेंड्स लास्ट में दो क्वेश्चन आप लोगों के लिए टेस्ट के हैं, आप लोग उनके आंसर मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो इस तरह से हमारा जो है आज का Current Affairs का session रहेगा। अगर आप किसी भी देखिए एग्ज़ाम के प्रिपरेशन कर रही हैं, ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाली है। पीडीएफ भी आप लोगों को मिल जाएगा इसका, जिसके लिए आपको हमारे पास टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना है। टेलीग्राम ग्रुप का नाम है Current Affairs Logics। आप सर्च भी कर सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया है, वहाँ से भी आप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आइए फ्रेंड्स आज के इंपॉर्टेंट session को करेंगे शुरू, लेकिन उससे पहले एक मोटिवेशन कोट देखते हैं। आज का देखिए मोटिवेशन कोट है, a little progress each day adds up to big result. हर एक दिन अगर आप देखिए छोटी छोटी प्रोग्रेस कर रहे हैं ना, तो वो मिल के आपको एक बड़ा रिजल्ट देगी। तो अपने अंदर इस तरीके से चेंजेस लेके आए, अपने दिन को ऐसा करें कि आप जो है हर एक दिन कुछ ना कुछ प्रोग्रेस ज़रूर करें, आगे ज़रूर बढ़ें। तो चलिए हम भी इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात करेंगे आज की इंपॉर्टेंट डे से, चुकी है हिरोशिमा डे। हिरोशिमा डे कब मनाया जाता है? 6 अगस्त को। ये दिन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, देखिए एग्ज़ाम के लिए काफ़ी बार इससे क्वेश्चन जो है बन जाते हैं। अब यहाँ से हमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देखने हैं। इस दिन 6 अगस्त को क्यों मनाते हैं हिरोशिमा डे? क्योंकि इस दिन देखिए 6 अगस्त 1945 की बात करें तो जापान का एक शहर है हिरोशिमा, जहाँ पे यूएस ने एटॉमिक बॉम्ब गिराया था। तो क्वेश्चन में एक ये भी बन जाता है कि जो एटॉमिक बॉम्ब जापान पे गिराया गया था, जापान के हिरोशिमा शहर पे, उसका नाम क्या है? तो उसका नाम क्या रखा था? उसका नाम था लिटिल बॉय। तो लिटिल बॉय नाम का एक परमाणु बम गिराया गया था, जिससे बहुत तबाही मची थी, हज़ारों की संख्या में लोगों की जो है वो डेथ हो गई थी। तो इसी इंसिडेंट के दिन या इस जो जिस दिन इंसिडेंट हुआ था उसी दिन को नाम दे दिया हिरोशिमा डे। 6 अगस्त यानी इस बार जो है जापान सेवेंटी नाइन्थ एनिवर्सरी इसकी चिन्हित करेगा वर्ल्ड के पहले एटॉमिक बॉम्ब अटैक की, जो कि कहाँ पे गिराया गया था? हिरोशिमा पे। इसके 3 दिन बाद एक और देखिए यूएस ने बॉम्ब गिराया था, वो गिराया था नागासाकी पे, और वो कब गिराया था? नाइन्थ ऑफ अगस्त को। तो हम उसके बारे में भी पढ़ेंगे 9 अगस्त को, कि 9 अगस्त को एक और, अ, जो है एटॉमिक बॉम्ब ड्रॉप किया गया था, लेकिन वो जापान के नागासाकी टाउन पे किया गया था। ठीक है, तो ये दो बहुत ही मेजर इंसिडेंट है हमारी हिस्ट्री से रिलेटेड। चलिए अब बात करेंगे पहले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की। पहला ही क्वेश्चन देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
क्वेश्चन क्या है हमारा? Protester have announced a country wide non cooperation movement in which neighbouring country of India. Question ने पूछा है भारत के किस पड़ोसी देश में प्रदर्शनकारियों ने देशव्यापी असहयोग आंदोलन की अभी घोषणा की है? तो ये जो अभी मूवमेंट चल रहा है ना, ये चल रहा है बांग्लादेश में। काफ़ी ज़्यादा देखिए लोगों की, काफ़ी ज़्यादा आप लोग के लिए, स्टूडेंट के लीजिए, काफ़ी भीड़ में जो है आंदोलन हो रहा है वहाँ पे। ये जो प्रोटेस्ट है ना, ये क्यों शुरू हुआ था? तो देखिए अभी बांग्लादेश में ना हाई कोर्ट ने एक डिसीज़न लेके आए थे, हाई कोर्ट ने एक निर्णय लिया था और वो निर्णय क्या था कि जो गवर्नमेंट जॉब्स हैं उसमें कोटा सिस्टम, जो कोटा प्रणाली, उसको पुनः लागू करने का निर्णय लिया। इस सिस्टम के अकॉर्डिंग 93% जो सीट्स थी गवर्नमेंट सर्विसेज में वो रिजर्व की गई मेरिट के लिए। बची 5% जो जॉब्स थी वो किसके लिए रिजर्व की गई या किसके लिए रखी गई? फ्रीडम फाइटर्स के लिए और उनके डिसिडेंट्स के लिए, जो भी उनके देखिए बच्चे हैं उनके लिए जो है वो रिजर्व की गई। तो ये अभी हाई कोर्ट ने अभी वहाँ पे डिसीज़न लिया इस तरह से, यानी एक तरीके से कोटा सिस्टम वापस से लेके आए गए। उसी के विरोध में स्टूडेंट्स जो है काफ़ी भीड़ में, काफ़ी बड़ी संख्या में प्रोटेस्ट कर रही हैं। ओके, अब इसी प्रोटेस्ट के दौरान एक और इंसिडेंट वहाँ पे हुआ है जो कि है यहाँ पे पॉलिटिकल सिनेरियो में काफ़ी बड़ा मेजर चेंज आया है। यहाँ की प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना जो कि यहाँ पे पंद्रह, लगातार पंद्रह सालों से सत्ता में थी, पावर में थी, सडनली उन्होंने जो है रिज़ाइन कर दिया अपनी पोस्ट से और कंट्री भी उन्होंने छोड़ दी। तो ये सिनेरियो भी यहाँ पे अभी हुआ है और इसी आंदोलन के दौरान जो है ये पूरा का पूरा मेजर चेंजेस हुआ है बांग्लादेश में। तो आपको याद रखना है ये वाला इंसिडेंट भी। नेक्स्ट देखिए हमारा क्वेश्चन क्या है, the fifth meeting of ASEAN India trade in goods agreement joint committee was held in which city. ASEAN Bharat वस्तु व्यापार समझौता संयुक्त समिति की जो पांचवी बैठक है ये किस शहर में आयोजित की गई है? तो फ्रेंड्स इसकी जो फिफ्थ बैठक है ना ये हुई है कहाँ पे? जकार्ता, जकार्ता इंडोनेशिया में इसका आयोजन किया गया है। अभी देखिए तो है इसका, इसके पहले जो है इसके दो राउंड्स भी हो चुके हैं, जो कि पहला राउंड हुआ था फरवरी के टाइम पे और ये नई दिल्ली, न्यू दिल्ली में हुआ था। फिर सेकेंड राउंड हुआ था इसका मई 2024 में और ये हुआ था मलेशिया में। ओके, तो अब की बार फिफ्थ मीटिंग जो है इसकी हुई है और कहाँ पे हुई? जकार्ता में। एशियान जो है फ्रेंड्स इसका पूरा नाम है association of South East Asian Nations. स्थापना हुई थी एट्थ ऑफ अगस्त 1967 को, हेडक्वार्टर है जकार्ता इंडोनेशिया में। अगला क्वेश्चन देखिए, which country will help in the development of the national maritime heritage complex at Lothal Gujarat. कौन सा देश है जो गुजरात के लोथल में राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर के विकास में मदद करेगा? तो कौन सी कंट्री हेल्प करेगी? आंसर है यहाँ पे वियतनाम।
ये जो एमओयू साइन हुआ है ना, ये एक सिग्निफिकेंट स्टेप है forward in the collaboration efforts to bring the National Maritime Heritage Complex to life, further strengthening the strategic partnership between the two nation. ये समझौता ज्ञापन राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर को जीवंत बनाने के लिए दोनों के जो सहयोगात्मक प्रयास हैं उनके लिए एक महत्वपूर्ण कदम है और इससे दोनों देशों के बीच की जो रणनीतिक साझेदारी है वो भी मजबूत होगी। तो इंडिया और वियतनाम की टीम जो है एक तरीके से उन्होंने हाथ मिलाया है टू प्रिजर्व जो जो हमारी मैरीटाइम हिस्ट्री है लोथल में, उनको संरक्षण देने के लिए, उनको संरक्षित करने के लिए हाथ मिलाया है। बात करें वियतनाम के बारे में तो कैपिटल वियतनाम की हनोई है, करेंसी है वियतनामीज डोंग, प्राइम मिनिस्टर है फाम मिन चिन और प्रेसिडेंट है वो वान थुओंग। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, who has launched e Sakshya Nyaya Setu Nyaya Shruti and e Saman application in Chandigarh. Chandigarh में अभी ई साक्ष्य न्याय सेतु न्याय श्रुति और ई समन जो ऐप है ये किसने लॉन्च करी है? तो इन सभी को लॉन्च किया है अमित शाह ने। अमित शाह हमारे देखिए होम मिनिस्टर हैं, गृह मंत्रालय इनके पास से और ये इनके पास सहकारिता मंत्रालय भी है। इन्होंने लॉन्च किया है इन सभी को चंडीगढ़ में। अच्छा, ई साक्ष्य की बात करें तो इसके तहत जितनी भी वीडियोग्राफी हो गई, फोटोग्राफी हो गई या जो भी गवाह है उनके जो भी ई एविडेंस है, जो ई साक्ष्य है, उनको सर्वर पर बिल्कुल सेव किया जाएगा। किसके तहत? ई साक्ष्य के तहत। ई समन की बात करें तो ई समन के तहत जितने भी साक्ष्य हैं उन सभी को इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से सीधे देखिए कोर्ट से, अदालत से पुलिस स्टेशन और उस व्यक्ति को भेजे जाएंगे जिसे समन भेजा जाना है। तो ये किसके तहत होगा? ई समन के तहत होगा। तो इन्हें लॉन्च किया है किसने? अमित शाह ने। अगला क्वेश्चन है, IIT Madras has partnered with which bank to launch a cyber security lab. IIT Madras ने साइबर सिक्योरिटी लैब शुरू करने के लिए किस बैंक के साथ में साझेदारी की है? तो इसके लिए उन्होंने साझेदारी की है आईडीबीआई बैंक के साथ। किसने? आईआईटी मद्रास ने। अब देखो, इस साझेदारी को करने का पीछे का मेन उद्देश्य है to develop and deploy security solutions in crucial sector जैसे कि हेल्थ केयर, फिनटेक, एरोस्पेस। तो इन सभी क्षेत्रों में जो सुरक्षा समाधान है उसको विकसित करना और उनको डिप्लॉय करना, वहाँ पे तैनात करना इस पार्टनरशिप का, जो ये पार्टनरशिप हुई है इसका मेन उद्देश्य है। तो इसी पर्पज़ से साइबर सिक्योरिटी लैब को लॉन्च किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, veteran Gandhian and social worker Shobhana Ranade passed away recently at the age of 100. In which year she was awarded the Padma Bhushan for her social life? So Shobhana Ranade जिनका भी देखिए हाल ही में निधन हुआ है, उन्हें अपने सामाजिक कार्यों के लिए किस वर्ष पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था? तो पद्म भूषण अवार्ड उन्हें मिला था 2001 में। ठीक है, ये आपको ये ईयर याद रखना है कब मिला था। शोभना रानाडे की बात करें तो ये, ये, जो है इन, इन्होंने काफ़ी ज़्यादा वर्क किया है डेस्टिट्यूट वुमेन और बच्चों के लिए काफ़ी उल्लेखनीय काम किया। इसके अलावा उन्होंने Gandhi national memorial society at Aga Khan palace जो कि पुणे में है और एक ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट महिलाओं के लिए, इन सभी में स्थापना में उन्होंने जो है वो मदद की थी काफ़ी ज़्यादा। नेक्स्ट क्वेश्चन में है veteran Yamini Krishnamurthy passed away recently at the age of 83, she is related to which dance? So Yamini Krishnamurthy जिनका भी हाल ही में निधन हो गया, वह किस नृत्य से संबंधित थी? तो इनका संबंध किससे था? भरतनाट्यम से। कुछ इंपॉर्टेंट अवार्ड्स हमें इनके, अ, से याद रखने हैं, देखिए, जो कि है पद्मश्री इन्हें कब मिला था देखिए, तो बहुत ही यंग एज में यानी 28 की, की एज में इनको पद्मश्री अवार्ड मिला था। कब? 1968 में। फिर 2001 में इन्हें पद्म भूषण अवार्ड मिला और पद्म विभूषण अवार्ड इन्हें मिला था 2016 में। ये तीनों ईयर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देन बात करते हैं इन्हें संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड कौन से में मिला था? 1977 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Tata group unveil 27,000 crore rupees semiconductor facility in which state? तो टाटा समूह ने अभी किस राज्य में 27,000 करोड़ रुपए की सेमीकंडक्टर सुविधा का अनावरण किया? किस स्टेट में किया है? असम स्टेट में। और किस कंपनी ने किया है? टाटा ग्रुप ने। ये जो फैसिलिटी देखिए असम में शुरू की गई है, ये इससे एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि अगले कुछ सालों में अराउंड 15 बिलियन चिप्स जो है वो पैकेज होंगे एनुअली यहाँ पे फॉर कस्टमर, यानी ग्लोबली कस्टमर्स के लिए 15 बिलियन चिप्स जो है यहाँ से पैक्ड होंगे एनुअली, ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा है इस फैसिलिटी से। ये जो चिप यहाँ पे पैक्ड होंगे ना, ये, अ, जो है किस किस में यूज़ होंगे? Electric vehicles, health care devices, mobile phone, laptop, जो भी अदर की प्रोडक्ट्स हैं ऑफ लीडिंग ग्लोबल कंपनीज की, उन सभी में इन चिप्स को यूज़ किया जाएगा। तो इसके लिए पूरी फैसिलिटी लग रही है, सेमीकंडक्टर फैसिलिटी। और ये कहाँ पे इसको सेटअप किया जा रहा है? असम में। कौन सी कंपनी कर रही है? टाटा ग्रुप।
असम की बात करें, फॉर्मेशन हुई थी 26 जनवरी 1950 को, कैपिटल दिसपुर है। सीएम है हिमंत बिस्वा सरमा, गवर्नर है लक्ष्मण प्रसाद आचार्य। यहाँ का स्टेट फ्रूट है काजी नेमो। राज्यसभा की सीट्स हैं सेवन और यहाँ पे लोकसभा की सीट्स हैं फोर्टीन। अच्छा, असम में एक इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क याद रखिएगा जो कि है काजीरंगा नेशनल पार्क। ये इसलिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि ये फेमस है वन हॉर्न राइनोसोरस के लिए। चलिए असम से बात करें कुछ इंपॉर्टेंट Current Affairs की न्यूज़ के बारे में, तो रिसेंट अभी असम सरकार ने जो है मुख्यमंत्री निजुत मोइना जो स्कीम है इसको लॉन्च किया था गर्ल्स एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए। इसके अलावा फ्रेंड्स असम की सरकार ने जो है सरपंच सामवेद नाम से मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया था। यहाँ पे खेल महारण जो है इसे ऑर्गेनाइज किया गया था। अगला क्वेश्चन है, Robert Kelly Ortberg has been appointed as the CEO of which of the following company. So बात यहाँ पे करें रॉबर्ट केली ऑर्टबर्ग की, ये किस कंपनी के बने हैं सीईओ? तो अभी इनको बोइंग कंपनी का जो है फ्रेंड सीईओ अपॉइंट किया गया है। अब देखिए इसी के साथ मैं आपको कुछ फॉरेन अपॉइंटमेंट्स को रिवाइज़ करा देती हूँ दोबारा से। यूरोपियन यूनियन असेंबली की हेड बनी है रॉबर्ट मेट्सोला, दूसरी बार बनी है ये। यूके की पहली वुमेन फाइनेंस मिनिस्टर बनी है राहेल रीव्स। एफएटीएफ जो है इसके प्रेसिडेंट बनी है एलिसा डी एंडा माद्रोजो। पाकिस्तान की आर्मी में पहली वुमेन ब्रिगेडियर कौन अपॉइंट हुई हैं? हेलन मैरी। और रशिया के डिफेंस मिनिस्टर बने हैं आंद्रे बेलेसोव। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, who has been given the additional charge of the director general of border security force. सीमा सुरक्षा बल के महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार किसे दिया गया? तो एडिशनल चार्ज आप कह सकते हैं बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का दिया गया है दलजीत सिंह चौधरी को। दलजीत सिंह चौधरी जो हैं सीनियर आईपीएस ऑफिसर हैं, कौन से कार्डर से? यूपी कार्डर से हैं ये। सो दलजीत सिंह चौधरी वैसे तो सशस्त्र सीमा बल के डायरेक्टर जनरल हैं, लेकिन इन्हें बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का भी एडिशनल चार्ज इन्हें अभी दे दिया गया है। बीएसएफ की स्थापना हुई थी फर्स्ट ऑफ दिसंबर 1965 को, हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए friends, who will be India's flag bearer in the closing ceremony of the Paris Olympics. तो पेरिस ओलंपिक का देखिए जो समापन समारोह होगा उसमें भारत के ध्वजवाहक कौन होंगे? क्लोजिंग सेरेमनी जो है ये कब होगी? वैसे 11 अगस्त को, और इसमें इंडिया के भारत के ध्वजवाहक होंगी इस बार मनु भाकर। तो मनु भाकर देखिए इस बार ओलंपिक में इन्होंने दो ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं और क्लोजिंग सेरेमनी में इनको इंडिया की तरफ से फ्लैग बियरर भी बनाया गया है।
दो जो इन्होंने मेडल्स जीते हैं ये याद रखिएगा, दोनों ब्रॉन्ज मेडल है। एक तो इनका इंडिविजुअल है और दूसरा मिक्स्ड टीम में है जो कि सरबजोत सिंह के साथ इन्होंने जीता है। और मनु भाकर इसी के साथ पहली एथलीट बन गई हैं जिन्होंने एक ही ओलंपिक में यानी ओलंपिक के एक ही एडिशन में दो मेडल्स जीते हैं। अब मनु भाकर तो क्लोजिंग सेरेमनी में फ्लैग बियरर बनेंगी, लेकिन जब इसकी ओपनिंग सेरेमनी हुई थी तो उसमें देखिए इंडिया की तरफ से फ्लैग बियरर्स यानी भारतीय ध्वजवाहक कौन थे उसमें, तो उसमें थे पीवी सिंधु और शरद कमल। तो ओपनिंग सेरेमनी का भी याद रखना है और क्लोजिंग सेरेमनी का भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who became the oldest person to win a medal at the Olympics. Olympic में देखिए पदक जीतने वाले सबसे उम्रदराज व्यक्ति कौन बन गए हैं? आंसर नोवाक जोकोविक। नोवाक जोकोविच ने इस बार ओलंपिक में देखिए मेडल जीता है और वो भी इन्होंने कौन सा मेडल जीता है? गोल्ड। और ये इनका ओलंपिक में पहला गोल्ड मेडल है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा एग्जाम के लिए। नोवाक जोकोविक ने मेंस के जो टेनिस टूर्नामेंट हुआ था उसमें फाइनल में हराया किसे? कार्लोस एल्कराज को। ऑल्सो देखिए नोवाक जोकोविक जो है ओल्डेस्ट पर्सन बन गए हैं जिन्होंने ओलंपिक में मेडल जीता। तो ओलंपिक में पदक जीतने वाले सबसे उम्रदराज खिलाड़ी बन गए हैं कौन? नोवाक जोकोविक। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए हमारे Current Affairs के आज के सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो गए हैं कंप्लीट। अब बात करेंगे Static GK के कुछ क्वेश्चंस के बारे में। तो देखिए आज कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं। आज मैंने कुछ डैम से रिलेटेड यानी बांध से रिलेटेड क्वेश्चंस रखी हैं। पहला क्वेश्चन है गांधी सागर डैम जो है कौन से स्टेट में लोकेटेड है? तो ये मध्य प्रदेश में है। और इसी से सेकंड क्वेश्चन बनाया है कि गांधी सागर डैम कौन सी रिवर पर सिचुएटेड है। इस तरह से दो क्वेश्चन ये पूछे जाते हैं एग्जाम में। तो गांधी सागर डैम बना है चंबल रिवर पे। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है कौन सा डैम? येलदारी डैम, और ये लोकेटेड है कहाँ? महाराष्ट्र में। और बात करें कि येलदारी डैम कौन सी रिवर पे सिचुएटेड है, आंसर होगा पूर्णा। इसके बाद देखिए उजानी डैम जो है ये कौन से स्टेट में लोकेटेड है? तो उजानी डैम जो है ये लोकेटेड आपका महाराष्ट्र स्टेट में, और ये कौन सी रिवर पे सिचुएटेड है? भीमा रिवर पे। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन क्या कहता है। अगला क्वेश्चन बोलता है Pavna dam is located in which state. कहाँ पे है लोकेटेड ये? महाराष्ट्र में। और जो पावना डैम है ये सिचुएटेड कौन सी रिवर पे है? मावल। नेक्स्ट देखिए Koyna dam is located in the state. तो कोयना डैम जो है कौन से स्टेट में लोकेटेड है? महाराष्ट्र में। और कौन सी रिवर पे बना है अगर ये पूछे तो आपका आंसर होगा कोयना। कोयना डैम जो है ये कोयना रिवर पर ही सिचुएटेड है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट हमारा है Hirakud dam is located in the state. तो हीराकुंड डैम जो है कौन से स्टेट में है? तो ये है उड़ीसा स्टेट में। और हीराकुंड डैम जो है कौन सी जो है रिवर पर सिचुएटेड है, ये भी याद रखिएगा फ्रेंड्स, आंसर महानंदी। तो यहाँ पे मैंने आपको कुछ इंपॉर्टेंट डैम्स कराए हैं जिसमें हमने कवर किया है कि कौन सा डैम कौन से स्टेट में है और कौन सी रिवर पर है। नेक्स्ट और देख लीजिए, मेटूर डैम जो है ये लोकेटेड है तमिलनाडु में और ये बना है कावेरी रिवर पे। इसके बाद देखिए गोविंद बल्लभ पंत सागर डैम, ये भी कहाँ है? रिहंद में और लोकेटेड है कहाँ पे? यूपी स्टेट में। और गोविंद बल्लभ पंत सागर डैम जो है जिसे रिहंद डैम भी कहती हैं, ये कौन सी रिवर पे सिचुएटेड है? रिहंद रिवर। अगला क्वेश्चन देखिए, Tehri dam is located in the state. तो टिहरी डैम जो है ये उत्तराखंड में है और कौन सी रिवर पे बना है? भागीरथी। तो ये पॉइंट्स आपको याद रखने हैं, दोनों ही पॉइंट इंपॉर्टेंट हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारे Static GK के क्वेश्चंस भी हो गए हैं। अब बात करेंगे रिवीजन क्वेश्चंस की, यानी हम कल के क्वेश्चंस को आपको एक बार फिर से रिवाइज करा देते हैं। पहला क्वेश्चन है according to the World Trade Organization, तो डब्ल्यू टी ओ के according what is the rank of India in global agriculture export. तो इंडिया की रैंक क्या रही है इसमें? एट्थ, भारत जो है आठवीं नंबर पे है। और इसमें अगर बात करें टॉप पे कौन है? यूरोपियन यूनियन। उसके बाद सेकंड प्लेस पे है इस में अमेरिका और ब्राज़ील जो है वो है फ्रेंड्स थर्ड प्लेस पे। अगला क्वेश्चन देखिए, which country has introduced a new law in the year 2024 to remove millions of stray dogs from the country's road. तो देश की सड़कों से लाखों आवारा कुत्तों को हटाने के लिए एक नया कानून पेश किया है किसने? तुर्की देश ने। नेक्स्ट देखिए, जो निर्भया फंड है इसका प्राइमरी पर्पस यानी प्राथमिक उद्देश्य क्या है? तो निर्भया फंड जो है इसका इसका मेन पर्पस है to enhance the safety and security of women, महिलाओं की सेफ्टी इसका मेन उद्देश्य है। नेक्स्ट है what age group is targeted by the bagless days initiative. तो बैगलेस डेज जो पहल है इसका लक्ष्य कौन सा आयु वर्ग है? आंसर है फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी, स्टूडेंट जो कि क्लास सिक्स टू एट्थ में है। Next question, who has launched Safal test cycle. Safal जो है देखिए इसका पूरा नाम है structured assessment for analysing learning, और इस टेस्ट साइकिल जिसका नाम सफल है इसे किसने लॉन्च किया है? आंसर है फ्रेंड्स हमारा यहाँ पे, तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे सही आंसर है हमारा सीबीएसई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, where will India's first night street racing event be held. Bharat का पहला जो नाइट स्ट्रीट रेसिंग इवेंट है कहाँ आयोजित किया जाएगा? चेन्नई तमिलनाडु में।
नेक्स्ट देखिए, किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना शुरू की है? तो ये योजना शुरू की है झारखंड गवर्नमेंट ने। इन द 2024 पेरिस ओलंपिक्स के क्वार्टर फाइनल में लक्ष्य सेन ने किस देश के चाओ टीन चेन को हरा कर जो है इसमें क्वार्टर फाइनल में जो है अपनी मतलब क्वार्टर फाइनल पार करके सेमीफाइनल में पहुंच गए हैं। तो इन्होंने जो है इसमें हराया है चाइनीज़ ताइपे के चाओ तियन चेन को। तो ये फ्रेंड्स थे आज के हमारे सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो कैसा रहा आज का हमारा session? I hope so कि आपको मज़ा आया होगा और आपके क्वेश्चन आपने भी अपनी तरफ से सॉल्व किए होंगे। अब देखिए जो टेस्ट के हम आप लोगों से क्वेश्चन पूछते हैं, पहले हम कल के क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। तो पहला क्वेश्चन कल पूछा गया था, एक बुक का नाम है Kargil war the turning point और इस बुक के लेखक बताने। तो इसके लेखक हैं एम वी रविंद्रनाथ। सेकंड था डूरंड कप, जो कि अभी न्यूज़ में भी रहा था काफ़ी ज़्यादा, किस खेल से संबंधित है? तो डूरंड कप जो है फ्रेंड्स इसका संबंध है किससे? फुटबॉल से। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे दोनों क्वेश्चन के आंसर, आप सभी ने बिल्कुल सही किए हैं। थैंक यू सो मच। और आज के हमारा कमेंट है प्रिंस साइज था। ऐसे ही फ्रेंड्स आप सभी भी टेस्ट क्वेश्चन को ज़रूर सॉल्व करें। और आज की बात करेंगे, देखिए कौन-कौन से टेस्ट के क्वेश्चन हैं। पहला क्वेश्चन है former union minister Santosh Kumar Gangwar, इन्होंने अभी झारखंड के राज्यपाल के रूप में शपथ ली, तो ये बने हैं कौन से नंबर के राज्यपाल? अगला क्वेश्चन देखिए, who has won the 2024 Formula One Belgian Grand Prix? तो बेल्जियन ग्रैंड प्री जो है ये किसने जीती है ये हमें बताना है। तो इन दोनों क्वेश्चन के आंसर आप मुझे जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। इसी के साथ फ्रेंड्स आज का हमारा ये डेली Current Affairs का इंपॉर्टेंट session कंप्लीट होता है। फ्रेंड्स अगर आपको हमारा आज का session अच्छा लगा हो तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। Thank you so much for watching this video.